स्वागत है आप सभी का Bank Expert के एक फ्रेश वीडियो में। आज आपका भाई एक लॉन्ग टर्म रिव्यू लेके आ चुका है कार्ड के Credit Card का। बेसिकली ये वही मेटल वाला कार्ड है जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। इसको यूज़ करते हुए आठ से नौ महीने हो चुके हैं। आज इस वीडियो में मैं onecard की Unboxing, इसके बेनिफिट, चार्जेस और onecard किन लोगों को लेना चाहिए, किन लोगों को नहीं लेना चाहिए, ये सब कुछ इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। वैसे आपको बता दूँ कि ये जो आप onecard मेरे पास देख रहे हो ये बिना कोई income proof सबमिट किए हुए मिला है और इसकी लिमिट 45,000 रुपीज़ है। तो सब कुछ पूरी डिटेल में आगे इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले बता दूँ, मेरा नाम है शुभम, आप देख रहे हो Bank Expert चैनल को। अगर आपको ये वीडियो देख के थोड़ी बहुत भी हेल्प हो तभी आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिएगा और इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। लेकिन सबसे पहले करते हैं onecard की Unboxing. तो बहुत ही बेसिक से पैकेजिंग के साथ में onecard आता है, ब्लैक कलर का एनवलप है और बैक साइड में कुछ बेसिक डिटेल्स आपको देखने को मिलती है। इसके अंदर में एक एनवलप टाइप का और आपको मिल जाता है जहां पर कार्ड की फोटो वगैरह मिल जाएगी और सबसे ऊपर में ही लिखा गया है welcome to onecard family. इसको जैसे आप ओपन करते हो तो कुछ बेसिक आपको यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी गई इनके ऐप्स वगैरह की और सबसे नीचे आपको जो है वो Credit Card रखा हुआ मिल जाएगा, ब्लैक कलर में है, मेटेलिक है, बहुत ही प्रीमियम आपको मिलता है। यहाँ पर आप एक बात नोटिस करोगे कि इसमें कोई लिमिट वगैरह लिखी नहीं है। जो एनवलप आता है ज़्यादातर दूसरे बैंक्स के Credit Card में आपको लिमिट दिख जाती है एनवलप में ही, लेकिन आपको इसकी लिमिट चेक करने के लिए इनका ऐप यूज करना होगा। तो आप देख सकते हो इस कार्ड की जो लिमिट है वो 45,000 रुपीज दी गई है। आपको onecard के बारे में मैं आगे और ज़्यादा डिटेल्स बताऊं उससे पहले जान लेते हैं कि onecard आखिर है क्या। तो onecard भाई कोई बैंक नहीं है, ये एक बेसिकली मेडिएटर है आपके और बैंक के बीच में। onecard का जो टाइप है करंटली फाइव बैंक्स के साथ में है, जिनमें है bank of Baroda, Federal Bank, IDFC First Bank, South Indian Bank और एसबीएम बैंक। इन फाइव बैंक्स के साथ में onecard का टाइप है। तो बेसिकली onecard करता क्या है, कस्टमर से डेटा लेता है और बैंक को फॉरवर्ड कर देता है। बैंक जब वो Credit Card अप्रूव करते हैं तो onecard आपको डिलीवर कर देता है। लेकिन जो भी ऑपरेशंस होते हैं, जैसे आपके कोई पेमेंट फेल हुई, आपको कार्ड में कुछ इशू आ रहा है, तो वो जो भी ऑपरेशंस होते हैं वो सब कुछ onecard हैंडल करता है। तो सर्विस ऐसे इनकी अच्छी है, आपका कोई डेटा मिसयूज ये लोग नहीं करते हैं क्योंकि आरबीआई के गाइडलाइंस के अंदर में onecard काम करता है। अगर आप भी onecard लेना चाहते हो तो इसकी एलिजिबिलिटी के बारे में थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। आपकी एज जो है मिनिमम 18 ईयर्स होनी चाहिए। आप सैलरीड, सेल्फ एम्प्लॉयड हो, आप स्टूडेंट हो या फिर करंटली आपके पास में जॉब नहीं है, फिर भी आपको onecard इजीली मिल सकता है। अगर आपको एक क्लियर शब्दों में समझाऊं तो अगर आप फर्स्ट टाइम अपने लिए Credit Card लेना चाहते हो या फिर आप स्टूडेंट हो, आप onecard से ही अपनी स्टार्टिंग कर सकते हो। पहले बात करते हैं जो लोग स्टूडेंट हैं उन लोगों को onecard कैसे मिल सकता है। तो बेसिकली आपको एक फिक्स डिपॉजिट करानी होगी, उसके अगेंस्ट में onecard का Credit Card आपको मिल सकता है। अब यहाँ पर जो फिक्स डिपॉजिट का अमाउंट है ये बहुत ही कम रखा गया है, बेसिकली दो हज़ार रुपये। तो अगर आप स्टूडेंट हो तो दो हज़ार आप मैनेज कर सकते हो, उसकी आप एक फिक्स डिपॉजिट करा सकते हो। तो दो हज़ार की जो आप फिक्स डिपॉजिट कराओगे उस पर आपको 6.5% का इंटरेस्ट रेट अलग से मिलेगा और जो Credit card आपको मिलेगा उसकी भी लिमिट आपको दो हज़ार रुपये की ही मिलेगी। ऐसे आप दस हज़ार, पचास हज़ार जितने आपका लिमिट हो उतने का आप एफडी करा के onecard का Credit card आप ले सकते हो। अब एग्जाम्पल के लिए अगर आप दो हज़ार रुपये की एफडी कराते हो, दो हज़ार का आपको Credit card मिल गया लिमिट वाला। अब एक जेन्युइन क्वेश्चन आ सकता है कि भाई उस 2000 की लिमिट के Credit card का हम करेंगे क्या? बहुत ही ज़्यादा लिमिट तो है नहीं, बेसिकली ढंग से एक फ़ोन भी नहीं आएगा दो हज़ार रुपये में। बेसिकली आप onecard लेके इससे आप छोटी मोटी कोई पेमेंट कर सकते हो, जैसे रिचार्ज वगैरह या फिर दो चार पाँच सौ के आप कोई भी प्रोडक्ट ऑर्डर कर सकते हो, उसका टाइमली बिल पे कर सकते हो। अगर आप ऐसा कुछ दिन करते हो तो आपका सिबिल स्कोर इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि आप स्टूडेंट हो तो इसके पहले आपने कोई लोन वगैरह लिया नहीं होगा, तो आपका सिबिल स्कोर एक हिसाब से जीरो होगा। तो onecard से आप स्टार्टिंग कर सकते हो सिर्फ अपना सिबिल स्कोर इंक्रीज करने के लिए। अगर आपका सिबिल स्कोर अच्छा खासा इंक्रीज हो जाता है तो आपको ईजिली पर्सनल लोन भी मिल सकता है और दूसरे बैंक्स के Credit card भी आपको ईजिली मिल सकते हैं। तो स्टूडेंट लोगों के लिए सबसे बढ़िया बेनिफिट है कि आप अपना सिबिल स्कोर onecard से इंक्रीज कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर अगर आप फिक्स डिपॉजिट के थ्रू onecard लेते हो तो वो आपको सिर्फ एसबीएम बैंक वाला ही मिलेगा, जैसे bank of Baroda, IDFC first bank है, इन सब का आपको Credit card नहीं मिलेगा, सिर्फ एसबीएम बैंक ही फिक्स डिपॉजिट के अगेंस्ट में onecard इशू करता है। लेकिन अगर आप सैलरीड या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो ज़्यादातर केस में आपसे income proof नहीं लेता है onecard. मेरे पास में जो कार्ड है इसका जो यूजर है वो बेसिकली फर्स्ट टाइम अपने लिए Credit card लिया तो स्टार्टिंग उसने onecard से ही की है और उसको 45,000 की लिमिट मिली है, कोई भी income proof उससे बैंक ने कलेक्ट नहीं किया। और आपकी बेसिक डिटेल्स लग जाएंगी, जैसे पैन कार्ड, आपका आधार कार्ड, ये सब आपको ऐसे बेसिक डिटेल्स आपकी लगेंगी, आपको इजीली onecard मिल सकता है। सो अब बात कर लेते हैं onecard के Benefits और Cahrges के बारे में। तो इसका जो सबसे पहला बेनिफिट है, ना ही कोई इसकी एनुअल फीस है, ना ही कोई ज्वाइनिंग फीस है, तो completely life time free credit card होने वाला है। यहाँ पर जो onecard के रिवार्ड पॉइंट का सिस्टम है थोड़ा सा यूनिक होने वाला है। फिफ्टी रुपीज स्पेंड पर आपको वन रिवार्ड पॉइंट मिल जाता है, लेकिन अगर आप इनके टॉप टू कैटेगरीज के अंदर में कोई भी शॉपिंग करते हो तब आपको फाइव एक्स रिवार्ड पॉइंट मिल जाता है। एक रिवार्ड पॉइंट की जो वैल्यू है वो दस पैसे से लेके एक रुपए के बीच में होती है। जनरली आपको जो रिडेम्पशन रेट मिलता है वो दस पैसे से लेके बीस पैसे के बीच में ही मिलता है। और अगर आप रिवार्ड परसेंटेज देखते हो तो 0.2 से लेके 1% के बीच में होता है। तो बेसिकली इसके जो रिवार्ड्स पॉइंट की वैल्यू है बहुत ही कम आपको मिलती है। तो अगर आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी रिवार्ड्स पॉइंट है तो अब आप onecard को बिल्कुल इग्नोर कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर वैल्यू आपको रिवार्ड्स पॉइंट को कुछ ज़्यादा नहीं मिलने वाली है। onecard पे जो भी रिवार्ड्स आपको मिलते हैं ये लाइफ टाइम वैलिड होते हैं, ऐसा नहीं कि एक साल बाद ये एक्सपायर कर जाएंगे। लाइफ टाइम आप इनको इकट्ठे करके बाद में जब थोड़ा ज़्यादा अमाउंट हो जाए रिवार्ड्स पॉइंट का तब भी आप इसको रिडीम कर सकते हो। नेक्स्ट इसका जो फॉरेन मार्कअप चार्ज है वो वन परसेंट होने वाला है और फ्यूल वेवियर ऑफ मिल जाता है, बेसिकली आपको रिफंड हो जाता है, तो फ्यूल वेवियर का भी बेनिफिट आप इसमें ले सकते हो। onecard आपसे कुछ तगड़े वाले Charges भी ले सकता है। अगर आप कार्ड रिप्लेस कराते हो या फिर आपका कार्ड चोरी हो जाता है, आपको नया कार्ड चाहिए, तो अगर आपको मेटल वाला ही कार्ड चाहिए तब आपको थ्री थाउजेंड रुपीज उस मेटल वाले कार्ड के लिए देने पड़ेंगे। अगर आपको प्लास्टिक वाला कार्ड चाहिए वन फोर्टी नाइन आपके लगेंगे, लेकिन भाई मेटल वाले का रेट बहुत ज़्यादा है। इसका जो अगला सबसे बड़ा वाला चार्ज है, onecard आप लेने के छः महीने के अंदर में अगर आप इसको क्लोज कराते हो फिर भी आपको थ्री थाउजेंड रुपीज़ ऐसा पेनल्टी देनी पड़ जाएगी। अब आपको उसकी सर्विस अच्छी नहीं लगती या फिर किसी और रीजन से आप छः महीने के अंदर में onecard को बंद कराते हो तभी आपको तीन हज़ार की पेनल्टी लगेगी।
तो ऐसा भी कर सकते हो, अगर आपके साथ भी कुछ ऐसी सिचुएशन आती है तो आप इस कार्ड को यूज़ ही मत करो, छः महीने बाद आप इसको बंद करा दोगे तब आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ेगा। onecard में आपको लाउंज एक्सेस वगैरह भी नहीं मिलता है। सो यही कुछ चार्जेस और Benefits आपको onecard पर मिल जाती है। आप थोड़ा सा इनका ऐप का भी एक्सपीरियंस ले सकते हैं, क्योंकि जो इनका ऐप है भाई वो बहुत ही कस्टमाइज है, बहुत सारे ऑप्शंस आपको ऐप के अंदर में ही मिलते हैं। ऐप को जब आप ओपन करते हो तो सबसे पहले आपका आउटस्टैंडिंग बैलेंस और यहीं पर onecard का आपका सारा डेटा दिख जाएगा। टैप करते ही आपको अपने Credit Card के नंबर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। होम स्क्रीन पर ही आपको जितने भी रिसेंट ट्रांजेक्शन होते हैं उनकी सारी डिटेल्स यहीं पर देखने को मिल जाती है। इसके बगल में आप देखते हो तो आपके जो स्टेटमेंट्स हैं उनकी सारी डिटेल आपको मिल जाएगी। इसमें जो सबसे एक मेरे को यूनिक फीचर लगा है कि आप अपने ईएमआई को बेसिकली इसे कैलकुलेट कर सकते हो, कैलकुलेटर मिल जाता है। एग्जांपल आपको तीस हज़ार रुपये कहीं पर स्पेंड करने हैं तो आप उसको यहाँ पर देख सकते हो कि उस तीस हज़ार पे आप कितने मंथ की ईएमआई लेते हो तो कितना आपको देना पड़ेगा, तीन महीने छः महीने जो भी आपको चाहिए टोटल आपको कैलकुलेट करके बता देता है। तो ये फीचर मेरे को इसमें काफ़ी बढ़िया लगा है। फिर आपकी ये स्पेंड्स दिखा देता है आपने कहाँ पर कितना स्पेंड किया है, और फिर सबसे लास्ट में आपको रिवार्ड्स पॉइंट्स वगैरह दिखा देता है और ऑफर्स भी आपको दिखा देता है कि onecard पे करंटली कौन कौन से ऑफर चल रहे हैं, उसका सारा डेटा आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो कुल मिला के onecard का जो ऐप है ये बहुत ही अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज है और बहुत सारे फीचर्स आपको मिलते हैं onecard के ऐप में। एक इसका एक बेस्ट फीचर ये भी लगा, अगर आप कोई ट्रांजैक्शन ऑनलाइन करते हो तो इसमें ओटीपी वाला भी कोई सीन नहीं है, आप उसको बंद कर सकते हो, आपको ओटीपी नहीं आएगा, जस्ट आपको स्वाइप कर देना होगा इसके ऐप में और आपकी पेमेंट भी हो जाती है। सो ओवरऑल दोस्तों कुछ यही सारे फीचर्स और Benefits आपको onecard में देखने को मिल जाते हैं। अब वैसे तो ये Credit Card काफ़ी अच्छा है, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप टाइमली इसका बिल वगैरह पे कर सको, अच्छे से यूज़ कर सको तब तो काफ़ी बढ़िया है। स्टूडेंट्स वगैरह भी इसको ले सकते हैं एफडी के अगेंस्ट में। लेकिन ये Credit Card उन लोगों को मैं बहुत ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूंगा जिनके पास में पहले किसी दूसरे बैंक का Credit Card है, वो इसको ना लें तभी ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि ऐसा कोई एक्सक्लूसिव यहाँ पर कोई बेनिफिट नहीं है जो आपको दूसरे बैंक्स के Credit Card में नहीं मिलता है। जो न्यू यूज़र हैं वो लोग ज़रूर से onecard को कंसीडर कर सकते हैं। वैसे इसका जो अप्लाई करने का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, अगर आपको भी onecard चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट कर सकते हो। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।